नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस यूट्यूब चैनल पर। दोपहर साढ़े तीन बजे आई है बड़ी खबर। तो अभी भी मुख्यमंत्री कार्यालय की ओर से चार सख्त आदेश जारी हुए हैं। देखें फटाफट आई है बड़ी खबर। लगातार अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो क्या हैं चार मुख्यमंत्री सीएम कार्यालय की ओर से आदेश, आइए जानते हैं वीडियो में। तो सबसे पहली जो बड़ी खबर है, महाराणा प्रताप उद्यान विश्वविद्यालय करनाल में ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में दाखिला लेने की अंतिम तिथि को बढ़ाया गया है। एडमिशन के लिए आवेदन करने की तिथि 26 जून से बढ़ाकर 8 जुलाई कर दी गई है। प्रवेश परीक्षा में मेरिट के आधार पर विद्यार्थियों को दाखिला दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर आदेश को देखते हैं तो केंद्रीय महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के लिए 31 जुलाई 2023 तक नामांकन आमंत्रित किए गए हैं। अवार्ड की घोषणा 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के अवसर पर की जाएगी। पुरस्कार से जुड़ी अन्य जानकारी awards dot G O V dot in पर वेबसाइट पर देखी जा सकती है। ये बड़ी अपडेट है। वहीं बाल पुरस्कार को दो श्रेणियों में बांटा गया है। बाल वीरता पुरस्कार व बाल उत्कृष्टता पुरस्कार में बांटा गया है। दोनों श्रेणियों में कुल 25 बच्चों का चयन किया जाएगा। दोनों ही पुरस्कारों में एक एक लाख रुपए की राशि एवं एक मेडल सहित प्रशस्ति पत्र का प्रमाण पत्र प्रदान किया जाएगा। दूसरी बड़ी खबर में बात करते हैं, हरियाणा सरकार ने प्रॉपर्टी टैक्स की राशि 31 जुलाई 2023 तक जमा कराने पर ब्याज राशि में 30 प्रतिशत छूट देने का निर्णय लिया है। पहले यह छूट 10 प्रतिशत थी। सरकार की ओर से ब्याज छूट में 20 प्रतिशत की वृद्धि की गई है। इससे शहरी क्षेत्रों में रहने वाले सभी वर्गों को काफ़ी राहत मिलेगी। तो जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, पीएम राष्ट्रीय बाल पुरस्कार को लेकर के यहाँ पर 31 जुलाई 2023 तक awards dot G O V dot in पर आवेदन कर सकते हैं। ये दो श्रेणियों में पुरस्कार दिया जाएगा। 25 बच्चों का किया गया है चयन, एक लाख की राशि मिलेगी, इसमें मेडल भी मिलेगा और प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा। बच्चों को 2024 में राष्ट्रपति करेंगे पुरस्कृत। यहाँ पर ये बड़ी अपडेट है। तो जो नाम की घोषणा 26 दिसंबर वीर बाल दिवस पर की जाएगी। तो ये बड़ी अपडेट है। ये हैं कुछ आदेश घोषणा। ऐसे ही ताज़ा खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।